एक्ट्रेस कंगना रनौत अपनी शानदार एक्टिंग और विवादों से भरी छवि दोनों के कारण जानी जाती हैं। खबरों की माने तो एक्ट्रेस कंगना रनौत का नाम कई स्टार्स से जुड़ चुका है, जिनमें अध्ययन सुमन, आदित्य पंचोली और ऋतिक रोशन तक शामिल हैं। कंगना का नाम सबसे पहले जाने माने अभिनेता आदित्य पंचोली के साथ जुड़ा था। अपने रिश्ते को कंगना और आदित्य ने खुलकर स्वीकार किया था। आपको बता दें कि आदित्य कंगना से उम्र में 22 साल बड़े हैं और वो शादीशुदा भी हैं। इसके बावजूद कंगना और आदित्य एक दूसरे से दिल लगा बैठे थे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आदित्य पंचोली और कंगना की मुलाकात साल 2004 में हुई थी। दोनों जल्दी एक दूसरे के प्यार में पड़ गए और साथ रहने लगे थे। कंगना जब इंडस्ट्री में अपना करियर बना रही थी, तब आदित्य पंचोली संग उनका रिश्ता था। कंगना ने एक इंटरव्यू में बताया था कि कैसे आदित्य ने उन्हें बंधक बना लिया था, जबकि वो उस समय नाबालिग थी। आदित्य न सिर्फ कंगना से उम्र में काफी बड़े थे, बल्कि शादीशुदा भी थे। कंगना और आदित्य के रिश्ते की खबर आदित्य पंचोली की पत्नी जरीना वहाब को भी थी। वैसे आदित्य और कंगना का रिश्ता ज्यादा लंबा नहीं चल सका था। दोनों का रिश्ता काफी विवादित भी रहा था। ब्रेकअप के बाद दोनों ने एक दूसरे पर कई गंभीर आरोप भी लगाए थे। वहीं इस स्थिति में सब कुछ जानने के बाद भी जरीना ने पति आदित्य का ही साथ दिया था। कंगना ने कहा था, वो पति पत्नी की तरह ही रिलेशनशिप में थे। हम अपने लिए यारी रोड पर एक घर भी प्लान कर रहे थे। हम एक दोस्त के घर पर तीन साल तक साथ भी रहे थे। कंगना ने बताया था कि वो जो फोन इस्तेमाल कर रही थी वो भी आदित्य पंचोली का ही था। कंगना ने आदित्य पर मारपीट और गाली गलौज करने का आरोप लगाए। बाद में आदित्य ने कंगना के खिलाफ गलत आरोप लगाने के लिए लीगल एक्शन लिया था।